हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो को अंत तक देख लेना दोस्तों, मैं पक्का आपको बता रहा हूं आप भी यूपी बोर्ड एग्जाम में पंचानवे परसेंट नंबर लाने में हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाएंगे दोस्तों, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, जुलाई से पढ़कर पंचानवे परसेंट कैसे लाएं, यानी कि किस तरीके से पढ़ें, टॉपर कैसे पढ़ते हैं कि वो बोर्ड एग्जाम में पंचानवे परसेंट अंक प्राप्त कर लेते हैं और इससे भी ज़्यादा अंक वो प्राप्त कर लेते हैं। आखिर कैसे अब हम पढ़ें, अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा, अब हम जुलाई से पढ़ाई स्टार्ट करना चाहते हैं तो किस तरीके से पढ़ें, कैसे पढ़ें कि हम भी पंचानवे परसेंट नंबर लाने में सक्सेसफुल हो जाएं। तो आज की इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि बस यही समय है, सही समय है। जी हाँ दोस्तों, यही समय है, सही समय है। समय कभी भी किसी की प्रतीक्षा नहीं करता है, बिल्कुल भी किसी को समय जो है किसी की भी प्रतीक्षा नहीं करता। समय अपने रफ्तार से चल रहा है। आज जुलाई का महीना है, कुछ दिनों बाद अगस्त आएगा, सितंबर आएगा और इस तरीके से फरवरी आएगी और आप सभी की बोर्ड परीक्षा भी हो जाएगी। तो समय कभी भी आपकी प्रतीक्षा नहीं करेगा, इसलिए आज से ही अपनी तैयारी में जुट जाइए, मेहनत और लगन से परिश्रम कीजिए और आप भी, मैं पक्का करता हूं, आप 95% लाने में 100% सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताने वाला हूं। तो चलिए देखते हैं मैं आज क्या टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर के आपके सामने आया हूँ। जैसे यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, तो पहला मैं आपके लिए कहता हूँ कि यदि आप टॉपर बनना चाहते हैं, वाकई आपकी इच्छा है कि आप टॉपर बनना चाहते हैं, तो फिर सबसे पहले कोई भी आप काम ना करें, लेकिन सबसे पहले आप अपना गोल निर्धारित करें, अपना टारगेट निर्धारित करें कि कितने परसेंट आपको 2023 की बोर्ड एग्जाम में लाना है, कितने परसेंट नंबर आपको चाहिए। ठीक है, सबसे पहले लक्ष्य अपना निर्धारित कीजिए, क्योंकि लक्ष्य रहित जीवन जो है किसी भी काम को करने के लिए प्रोत्साहित नहीं होता है। जैसे ही आप अपना लक्ष्य निर्धारित करेंगे, आपका मन भी पढ़ाई में लगेगा। ठीक, और यदि आपका लक्ष्य निर्धारित नहीं रहेगा तब आपका मन भी पढ़ाई करने के लिए बिल्कुल भी अग्रसर नहीं होगा। तो आप अपना लक्ष्य निर्धारित करें और लक्ष्य के हिसाब से अपनी पढ़ाई करें। जी हाँ दोस्तों, अपने लक्ष्य के प्रति पढ़ाई करें कि कैसे आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप अपना लक्ष्य निर्धारित करो। उसके बाद देखो दोस्तों क्या करना है। उसके बाद जो दूसरा लक्ष्य आता है, महीने का लक्ष्य निर्धारित करो। अब महीने का मतलब ध्यान से देखिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक ये कोई नहीं बताएगा। ठीक है, महीने का लक्ष्य निर्धारित करो। अब महीने का मतलब कि आपका कोर्स कितना है, ठीक है, और उसे आप एक महीने में कितने चैप्टर खत्म करना चाहते हो, कितना कोर्स आप एक महीने में ख़त्म करना चाहते हो। जैसे जुलाई चल रहा है तो जुलाई में आप कितना कोर्स ख़त्म करना चाहते हो, ठीक है। इसके बाद जैसे ही जुलाई ख़त्म हो आप एक तारीख को अगस्त का पूरा टारगेट बना लीजिए, ठीक है। अगस्त के ख़त्म होते ही आप सितंबर का टारगेट बना लीजिए। ऐसे ही अलग-अलग महीनों में टारगेट बना करके पढ़ाई कीजिए कि इतने मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको कितने चैप्टर खलास करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले महीने का लक्ष्य निर्धारित करो और इस महीने के लक्ष्य में आपको क्या-क्या निर्धारित करना है। जैसे देखिए प्रत्येक सब्जेक्ट का, ठीक है, यानी प्रत्येक सब्जेक्ट जितने भी हैं आपके, कोई भी सब्जेक्ट को छोड़ना नहीं है, क्योंकि प्रत्येक सब्जेक्ट बराबर अंक के होते हैं, ठीक है, और बराबर अंक का पेपर होता है। तो इतने में आपको क्या करना है, देखिए एक महीने में आपको कितने पाठ खत्म करने हैं ये पहले आप निर्धारित कर लिया करें, ठीक है, कि जुलाई में आपको प्रत्येक विषय के कितने चैप्टर्स को एकदम खत्म कर देना है, ठीक है। और ये सब कुछ निर्धारित करें कि कितने कोर्स को आपको एकदम फाइनल करना है कि आपको अगले महीने में उसे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। और अगले महीने में फिर यदि वो चैप्टर पूरे हो जाएं तो अगले चैप्टर्स का आप टारगेट बनाइए, ठीक है, और उनको निर्धारित करके आप अगले महीने में अगले चैप्टर्स को ख़त्म कीजिए। एक ही चैप्टर्स को बार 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 पढ़ते रहेंगे तो आपका पूरा टाइम चला जाएगा और वही चैप्टर्स आप पढ़ते रह जाएंगे, ठीक है। तो हर महीने का अलग-अलग टारगेट निर्धारित करें और उसको पूरा करें। प्रत्येक नोट्स को पूरा करें कि प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको कितने चैप्टर्स का नोट्स आपको इस महीने पूरा कर लेना है, ठीक है। इतना नोट्स आप पूरा कर लें, प्लस साथ में कितने चैप्टर्स का फास्टली रिवीजन आपको करना है, ठीक है। साथ साथ जितना पढ़ें उतने का पूरा रिवीजन आप करते जाएं, क्योंकि यदि एक बार चैप्टर पढ़ गया और दो हफ्ते तक यदि रिवीजन नहीं हुआ तो उस चैप्टर में आप फिर से जीरो हो जाएंगे और फिर आपका टारगेट जो है वो लूज होने लगेगा। और ऐसी स्थिति में आप अपने मंथली टारगेट को पूरा नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप पुराना रिवीजन करने लगोगे। तो ऐसी स्थिति में क्या करना है, आपको पढ़ाई के साथ साथ जो टारगेट है उसमें आप रिवीजन का टाइम भी निर्धारित करें कि कितने में आपको रिवीजन करना है, ठीक है, और कौन-कौन से टॉपिक आपको समय अनुसार पूरा करना है, ठीक है। करना क्या है कि आपको मैक्सिमम कोर्स लेना है, इतना मतलब कोर्स भी मत कर लीजिएगा, इतना बड़ा टारगेट भी मत कीजिएगा कि आप उसको पूरा ना कर पाएँ, ठीक है। उतना ही टारगेट कीजिएगा जितना आप एक महीने में अच्छे से पूरा कर पाओ, कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। अब पता लगा आपने प्रत्येक विषय का दस सब्जेक्ट का टारगेट ठोक लिया, ठीक है, और जब पूरा करने की बारी आई तब क्या हुआ, आप आलस्य में आ जाएंगे कि इतने चैप्टर मेरे इस मंथ में पूरे नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो उतने हिसाब से आपको करना है कि यदि बारह चैप्टर आपके हैं तो फिर एक महीने में एक चैप्टर भी पढ़ेंगे तब आपके आराम से पूरे हो जाएंगे। लेकिन अब जुलाई है, इसमें आपको कम से कम एक दशमलव पाँच या दो चैप्टर तो पूरा करना ही पड़ेगा, क्योंकि अब ओनली आपके पास आठ महीने बचे हैं, ठीक है। अब बारह महीने आप भूल जाइए, क्योंकि दो चार महीने तो आपने मौज मस्ती में गुजार दिए। तो ध्यान दीजिएगा कि चैप्टर्स के हिसाब से आप मंथली टारगेट बनाएं और उतना पूरा करने की कोशिश करें, ठीक है। ये मत सोचें कि अभी हमारे पास एक साल का समय है, बिल्कुल भी नहीं। अब आपके सामने कुल सात आठ महीने का समय बचा है और ऐसे में आपको कोर्स पूरा करना बहुत बड़ी शर्त हो सकती है, ठीक है। और कोर्स कैसे पूरा होगा, इसके लिए आपको एक निश्चित टाइम टेबल बना करके पढ़ाई करनी है, क्योंकि जब जब तक आप टाइम टेबल नहीं बनाएंगे, ठीक है, कभी आप हिंदी पढ़ने लगेंगे तो कभी आप हिंदी ही पढ़ते रह जाएंगे या फिर पूरा पूरे समय में आप मैथ ही पढ़ते रह जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको एक निश्चित टाइम टेबल बनाना है कि कितने घंटे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है, कितने घंटे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है। और ऐसे यदि आप पढ़ेंगे तो सब सब्जेक्ट को बराबर समय में आप कवर कर पाओगे, ठीक है। और यदि टाइम टेबल नहीं बनाओगे तो आप पढ़ाई भी अच्छे से नहीं कर पाओगे। प्लस यदि एक किताब को पढ़ने में आपका मन लग गया तो अन्य किताबों को आप बिल्कुल भी ध्यान नहीं दोगे। तो ऐसी गलती नहीं करना है, ठीक है, ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको टाइम टेबल निर्धारित करना है और उस टाइम टेबल को प्रतिदिन पूरा करना है। ये मत सोचना है कि कल मैंने पूरा किया था, आज थोड़ा आराम कर लेता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। मोबाइल में अलार्म सेट कीजिए और अलार्म बजते ही तुरंत उठिए और पढ़ाई कीजिए, ठीक है। और प्रत्येक टाइम टेबल को पूरा समय दीजिए और प्रत्येक सब्जेक्ट को बराबर समय दीजिए, जिससे आपका पूरा कोर्स आसानी से हो पाएगा, ठीक है। और देखिए, फालतू की चीज़ें फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, ट्विटर आदि पर अपना अनमोल समय मत बिताइए। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक पर भी फालतू प्रोफाइलें मत बनाइए, तुरंत इसको डिलीट कीजिए अपने मोबाइल से। व्हाट्सअप आपके लिए ज़रूरी हो सकता है क्योंकि इसमें स्कूली सूचनाएं आती हैं, ठीक है, लेकिन स्टेटस वगैरह में ज़्यादा टाइम बर्बाद मत कीजिए। मैं ये नहीं कहता कि आप बिल्कुल यूज मत कीजिए, यूज कीजिए लेकिन समय अनुसार, ठीक है, ज़्यादा इन पर टाइम व्यतीत मत कीजिए। इंस्टाग्राम हो गया, बेफालतू का ऐप्स, फेसबुक, इन सब को, ट्विटर, इन सबको डिलीट करो क्योंकि अभी ये आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे ऐप्स नहीं हैं। मानते हैं कि आपके लिए व्हाट्सअप जो है इम्पोर्टेंट है क्योंकि स्कूल की नोटिफिकेशन आपको व्हाट्सअप में मिल जाएगी, ठीक है। बाकी ये ऐप्स को आप अभी के अभी डिलीट करो, ये बेफालतू की ऐप्स पर अपना टाइम व्यतीत मत करो क्योंकि इससे में आपका टाइम जो है इसी में व्यतीत हो जाएगा, तब फिर आप पढ़ाई अच्छे से नहीं कर पाओगे। तो इन ऐप्स पर बेफालतू के समय को जो है आप अपना अनमोल समय मत बिताइए, ठीक है। उसके बाद देखिए, हमेशा सकारात्मक सोच रखिए, हमेशा पॉजिटिव सोच रखिए और जब भी पढ़िए पूरे ध्यान से पढ़िए। यदि आपका मन नहीं लगता, बिल्कुल भी मन नहीं लगता, तो पहले आप अपने मन को एकाग्रचित कीजिए तभी पढ़ाई कीजिए, नहीं आप चाहे जो कुछ भी पढ़ेंगे कुछ आपके माइंड में धंसने वाला नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। सकारात्मक सोच बनाना है और पूरे ध्यान के साथ पढ़ना है। चाहे चार घंटे के बजाय आप बीस मिनट पढ़ो, जी हाँ दोस्तों, चार घंटे के बजाय आप बीस मिनट पढ़ो, लेकिन जब तक पढ़ो पूरे ध्यान से पढ़ो, ठीक है। जब तक पढ़ो पूरा ध्यान लगा करके पढ़ो क्योंकि आपका टाइम जो है बहुत अनमोल है। बीस मिनट की पढ़ाई को आप चार घंटे मत पढ़ो, ठीक है। एक गोल निर्धारित करके पढ़ाई करो।
उसके बाद देखो अगला टिप्स क्या है कि रटने के अतिरिक्त ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक को समझो, ठीक है। कोई भी टॉपिक जो है उसको रटने में मत परेशान रहो, क्योंकि रटेंगे आप तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में एक पेज रट पाएंगे, ठीक है, वो भी अगले दिन आपको तुरंत भूल जाएगा और ऐसी स्थिति में आप कोर्स को कभी भी पूरा नहीं कर पाओगे। तो करना क्या है, रटना बिल्कुल भी नहीं है, इसके अतिरिक्त आपको कोर्स को समझने की कोशिश करना है, क्योंकि जब आप समझ लेंगे तो पूरा कोर्स आप बना करके भी दो चार दो चार पेज आप उसमें आसानी से लिख सकते हो, ठीक है। तो रटने के अतिरिक्त ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक को समझें, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है, लास्ट टिप्स है, सोने के पहले याद किया हुआ मनन करें। जी हाँ दोस्तों, उस दिन यानी किसी भी दिन आपने कितना पढ़ा उसको आपको सोने से पहले मन ही मन उसको दोहरा लेना है, ठीक है। मन ही मन बार बार उसको रिपीट करना है, जिससे आपके दिमाग में वो एकदम फिट हो जाएगा और कभी भी आपके दिमाग से निकलने वाला नहीं है। तो सोने के पहले सभी कोर्स को, पुराना से पुराना कोर्स को आप मन में रिपीट करते रहें, जिससे वो हमेशा के लिए धंस जाएगा, ठीक है। तो ये थे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। ज़रा भी आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि रोज़ाना की इसी प्रकार की tips and tricks related video आप तक सबसे पहले पहुंचेगी।